आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which extra-embryonic membrane is excretory in function and is analogous to the kidney? पूछा गया है कौन सा ऐसा एम्ब्रायनिक एक्स्ट्रा एम्ब्रायनिक मेम्ब्रेन है जो कि excretory फंक्शंस में आते हैं। तो पहले अगर बात करते हैं एक्स्ट्रा एम्ब्रायनिक मेम्ब्रेन का, तो चार एक्स्ट्रा एम्ब्रायनिक मेम्ब्रेन जो है वो पाए जाते हैं। जो एकदम आउटसाइड में पाए जाते हैं उसका नाम है कोरियन, और कोरियन का मैक्सिमम काम रहता है प्रोटेक्शन का आउटर स्ट्रेस से। उसके जस्ट अंदर पाया जाता है एमनियन, और एमनियन के अंदर फ्लूइड स्ट्रक्चर जो है वो पाया जाता है, जिस फ्लूइड में एम्ब्रायो जो है वो तैरता रहता है और ये फ्लूइड उसको हेल्प करता है शॉक प्रूफ रखने के लिए। फिर आता है हमारा थर्ड लेयर, जिसको हम लोग कहते हैं एलेंटोइस। और एलेंटोइस जो लेयर है ये क्या करता है, ये एक छोटा सा ट्यूब फॉर्म करता है, जिससे कि ये लोग क्या करते हैं कि गैशियस एक्सचेंज करते हैं। और साथ ही इनका मेन काम क्या रहता है, वेस्ट प्रोडक्ट्स को क्या करते हैं ये लोग, वेस्ट प्रोडक्ट को एम्ब्रायो से निकाल के, इस ट्यूब के द्वारा एम्ब्रायो से निकाल के मदर के वोम तक पहुंचाते हैं। और इसी वजह से एलेंटोइस को क्या कहा जाता है कि किडनी की तरह काम करता है जब एक एम्ब्रायो प्रेजेंट रहता है। यानी हमारा एलेंटोइस ही जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. और फोर्थ जो मेम्ब्रेन होता है एक्स्ट्रा एम्ब्रायनिक वो आता है यॉर्क सैक। और यॉर्क सैक जो होता है आप लोग नाम से ही समझ सकते हो कि ये न्यूट्रिटिव लेयर होता है और ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है ग्रोइंग एम्ब्रायो को। तो जो किडनी होता है और वेस्ट प्रोडक्ट को इधर उधर करता है या फिर एम्ब्रायो से निकालता है वो है हमारा एलेंटोइस मेम्ब्रेन। इसलिए करेक्ट आंसर जो होगा वो हमारा एलेंटोइस हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।